रेल पटरी पर से गुजरते हुए जो ये आवाज़ आ रही है, उसे ध्यान से सुनिए। रेलगाड़ी जिस पटरी पर से गुजर रही है, उसके बारे में आप क्या कह सकते हैं? यदि हम ध्यान से सुने तो ये आवाज़ निरंतर नहीं आ रही है, उसमें थोड़ा अंतर अथवा फासले हैं। क्या आप बता सकते हैं ये फासले क्यों होते हैं? आपने इससे पहले ठोस, द्रव और वायु पदार्थों के औष्णिक विस्तार के बारे में अध्ययन किया। थर्मामीटर में अल्कोहल प्रसरित होता है और ऊपर की ओर चढ़ता है। जब हवा गर्म होती है, उसका विस्तार बढ़ जाता है, जिसके कारण आसपास की हवा की तुलना में इसका घनत्व छोटा हो जाता है। इस कारण ही गर्म हवा ऊपर की ओर जाती है। ठोस पदार्थों में भी औष्णिक विस्तार होता है। रेल की पटरियों में और पुलों में जोड़ इसी कारण होते हैं, ताकि तापमान बदलने के साथ-साथ वे आसानी से और मुक्त रूप से विस्तारित हो सके और सिकुड़ सके। अलग-अलग पदार्थ अलग-अलग तापमान में प्रसरित होते हैं। हमने इस एल्यूमिनियम की पन्नी को कागज के साथ चिपकाया है। यदि हमने इस पन्नी को गर्म किया तो वो एक छोर से टेढ़ी-मेढ़ी हो जाएगी। एल्यूमिनियम की प्रसरण क्षमता कागज से भिन्न है। इस विस्तार का क्या कारण होगा? ठोस पदार्थों में अणु और परमाणु बहुत नजदीक मानो बंधे हुए होते हैं। जब ठोस पदार्थों को उष्णता दी जाती है, तब गतिज ऊर्जा पड़ोसी और नजदीकी अणुओं और परमाणुओं को एक दूसरे से दूर धकेलती है, जिसके परिणाम स्वरूप उनमें जरा सा अंतर बन जाता है और एक-एक करते हुए यह अंतर बड़ा आकार प्राप्त करता है, जिसका संपूर्ण आकार मान पर परिणाम होता है और वो भी बड़ा बन जाता है। प्रसरण की कोई निश्चित दिशा नहीं होती है, वो सभी दिशाओं में होता है। अब हम एक एल्यूमिनियम का रॉड लेकर उसे लकड़ी के स्टैंड के साथ जोड़ेंगे। रॉड का एक छोर हमने इस प्रकार बिठाया है ताकि वो हिल ना सके, जिसके कारण एल्यूमिनियम का रॉड अब एक ही दिशा में प्रसरित होगा।
अब हम इस यंत्र को एल्यूमिनियम के रॉड के दूसरे छोर पर लगाते हैं। इसके जरिए एल्यूमिनियम के रॉड के छोटे से प्रसरण को भी हम इस पैमाने पर देख पाएंगे। यदि हमने इसी प्रकार से थोड़ा सा धकेला तो ये निर्देशक कांटा ऊपर की ओर जाता है। अब हम इस एल्यूमिनियम के रॉड को पांच मिनट तक गर्म करेंगे। जैसे जैसे ये गर्म होना शुरू होगा वैसे वैसे इसका प्रसरण भी आरंभ हो जाएगा। ऐसे ही एल्यूमिनियम के रॉड को रेशीय प्रसरण कहा जाता है। प्रसरित होते समय एल्यूमिनियम का रॉड लीवर अर्थात उत्तोलक को धकेलता है, जिसके कारण इस पैमाने पर निर्देशक कांटा ऊपर की ओर जाता है। रॉड ठंडा होने के बाद सिकुड़ जाता है और निर्देशक कांटा नीचे आता है। हम जानते हैं कि वस्तुओं का प्रसरण सभी दिशाओं में होता है। जब हम एल्यूमिनियम की इस पन्नी को गर्म करेंगे तब क्या स्टील की ये गेंद इस छेद के आर पार जा पाएगी? हाँ, क्योंकि गर्म करने के बाद वो हर दिशा में प्रसरित होगा। जब हम एल्यूमिनियम को गर्म करेंगे तब वो प्रसरित होगा और गेंद उसमें से आसानी से जा पाएगी। इससे पहले हमने देखा कि छड़ और थाली किस प्रकार से एक या दो आयामों में प्रसरित होती है। यदि हमने एल्यूमिनियम का एक क्यूब अर्थात घन लिया, तब हम ये किस प्रकार से जांच करेंगे कि क्या गर्म करने के उपरांत वो सभी दिशाओं में प्रसरित होता है या नहीं? ठोस पदार्थ तापमान के अनुपात में प्रसरित होते हैं। रेशीय औष्णिक प्रसरण का गुणांक किसी भी पदार्थ की विशेषता होती है। ये गुणांक किसी भी पदार्थ को गर्म करने के बाद उसका प्रसरण की सीमा का निर्देश होता है। लंबाई, डेल्टा और एल में परिवर्तन का हिसाब लगाने के लिए, निकालने के लिए हमें लंबाई, तापमान में बदलाव और रेशीय औष्णिक प्रसरण के गुणांक का गुणनफल निकालना पड़ता है। अर्थात लंबाई गुणा तापमान बदल गुणा रेशात्मक औष्णिक प्रसरण गुणांक, इस प्रकार के समीकरण का उपयोग करना पड़ता है। क्षेत्रफल लंबाई के अनुपात में दुगनी मात्रा में बढ़ता है और वस्तुमान लंबाई के अनुपात में तिगुनी मात्रा में बढ़ता है। ठोस पदार्थ भी द्रव पदार्थ की तरह प्रसरित होते हैं। जिस बर्तन में अल्कोहल है वो बर्तन गर्म करने पर अल्कोहल का स्तर बढ़ता है। ठोस पदार्थों की तरह द्रव पदार्थों का भी औष्णिक प्रसरण होता है। वायु का प्रसरण। हमने इस कांच की बोतल के मुख पर एक गुब्बारा लगाया। अगर हमने ये बोतल गर्म पानी में डुबाई तो क्या होगा?
कांच की बोतल का तापमान बढ़ जाएगा और साथ ही अंदर जो हवा है उसका तापमान भी बढ़ जाएगा। इसके उपरांत उस बोतल की हवा प्रसरित होना आरंभ हो जाएगी। प्रसरित हवा बाहर जाने के लिए कोई मार्ग ढूंढेगी। चूँकि कांच का विस्तार असंभव है, इसीलिए हवा बोतल के मुहाने पर या मुख पर लगाए गए गुब्बारे में जाती रहेगी। इस कारण गुब्बारा फूलता रहेगा। हम इस कांच की बोतल के लिए इरेजर अर्थात रबर का उपयोग कर कॉर्क बनाएँगे। पीवीसी पाइप की सहायता से हम छेंक रबर को गोल आकार में काटेंगे। गुब्बारा निकालिए और कॉर्क लगाइए। यदि अब हमने इस बोतल को गर्म पानी में रखा तो क्या होगा? कांच की बोतल में जो हवा है वो गर्म होकर प्रसरित हो जाएगी, लेकिन अब कॉर्क उस हवा पर नियंत्रण रखेगा। बोतल के भीतर भी हवा पर जब अधिक दबाव तैयार होगा तब कुछ देर बाद बोतल का कॉर्क खुल जाएगा। इससे हम ये समझ सकते हैं कि जब हमने वायु को गर्म किया है तब उसमें दबाव निर्माण होता है। हम PHET simulation के जरिए अब ये जानेंगे कि गैस को गर्म करने के बाद वो किस प्रकार दबाव का निर्माण करता है। अब हम इस बर्तन में थोड़ी गैस डालेंगे और ढक्कन की मदद से उस बर्तन को बंद कर देंगे। दबाव मापक हमें उस बर्तन में निर्माण होने वाले वायु के दाब को दर्शाएगा। बर्तन के अंदर जो तापमान है वो हम इसमें देख सकते हैं। इस समय हम मात्रा को स्थिर रखेंगे। यदि हमने ये बर्तन गर्म किया तो क्या होगा? अंदर का दबाव बढ़ेगा और ढक्कन जोर से उड़ेगा, उचट जाएगा। हम दबाव को स्थिर रखते हुए गैस का प्रसरण नाप सकते हैं। बर्तन में रखी गैस को हम लगातार गर्म करेंगे और वायु अर्थात गैस की विस्तरण को नाप सकेंगे। आकार मानात्मक प्रसरण गुणांक को निरंतर दाब प्रसरण गुणांक कहते हैं। सारांश, हमने ठोस पदार्थ, द्रव और गैसों के प्रसरण पर उष्णता के प्रभाव के बारे में जाना है। अब हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि इस प्रभाव की हमारे रोजमर्रा के जीवन में क्या भूमिका है। चुनौती, आपकी माँ के पास एक कांच का बोतल है जिसका ढक्कन धातु का है। उसका ढक्कन बहुत मजबूती से लगा है। माँ के लिए वो ढक्कन निकालना कठिन हो रहा है। ये ढक्कन सहजता से खुल सके इसलिए आप क्या कर सकते हैं? एल्यूमिनियम के कैन पर गुब्बारा लगाएँ। एक फूला गुब्बारा लीजिए और वो एल्यूमिनियम के कैन के मुँह पर लगाइए। यदि हम ये कैन गर्म पानी में रखेंगे तो क्या होगा?